दोस्तों आज के इस वीडियो में आप जानोगे कि कैसे आप अपने याददाश्त को बढ़ा सकते हैं। उसके लिए आपको वीडियो को लास्ट तक देखना पड़ेगा और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों सबसे पहले सुबह शाम पिए जाने वाली चाय कॉफी को हमेशा के लिए छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि चाय और कॉफी दिमाग में असर डालते हैं। चाय या कॉफी के बदले में आप ग्रीन टी पी सकते हैं। ग्रीन टी याददाश्त को बढ़ाने में मदद करता है। नंबर दो, आपको अपनी डाइट से घी को बाहर निकालना होगा। अखरोट का सेवन शुरू करना होगा। तेज दिमाग और याददाश्त के लिए अखरोट का सेवन बहुत ही जरूरी है। नंबर तीन, कई लोग पिज्जा, बर्गर कई तरह की चीजें खाते हैं, तो आपको याददाश्त को बढ़ाने के लिए पिज्जा, बर्गर, कचौड़ी, समोसे जैसे इत्यादि चीजों को खाना बंद करना पड़ेगा और साबुत अनाज का विकल्प चुनना पड़ेगा। नंबर चार, आपको कभी भी पेट फूल करके खाना नहीं खाना चाहिए। भले ही आप दिन में चार से पांच बार अलग अलग टाइम पर खा सकते हैं, बट पेट को कभी भी फूल करके मत ही खाना। नंबर पांच, याददाश्त को बढ़ाने के लिए दिन में कम से कम कुछ देर पैदल चलना चाहिए या शारीरिक रूप से सक्रिय रह सकते हैं। नंबर छह, अगर आप प्रतिदिन मीठा पराठे पकौड़ी खाते हैं तो इन्हें खाने के बाद आपका जो शरीर होता है वह कंफर्ट जोन में पहुंच जाता है और इससे आपका दिमाग कुछ न करने की स्थिति में पहुंच जाता है। तो आपको इन सारी चीजों का सेवन कम से कम करना है। नंबर सात, मल्टीटास्किंग नहीं करना है। मल्टीटास्किंग करने से बेफिजूल आपके दिमाग पर असर पड़ता है। आप एक समय में एक ही काम करें और पूरा मन से करें। मल्टीटास्किंग में गलती होने की संभावना बढ़ जाती है, तो ऐसी चीजों से दूर ही रहना बेटर होगा। नंबर आठ, याददाश्त बढ़ाने के लिए आपको कहानी वाली किताबों को पढ़ना छोड़ना पड़ेगा। उसके बजाय धार्मिक पुस्तकें जैसे कि रामचरितमानस का उत्तरकांड, गीता, स्वामी विवेकानंद जैसे कई ऐसे किताबें हैं जो कि आपके दिमाग को बढ़ाने के साथ साथ नए मार्ग को दिखाते हैं। नंबर नौ, अगर आप इंडोर गेम के शौकीन हैं तो आप चेस खेल सकते हैं, क्योंकि चेस खेलने से आपका दिमाग बढ़ता है, साथ ही आपका याददाश्त। नंबर दस और लास्ट ट्रिक, सबसे जरूरी बात, रात में आपको कम से कम आठ घंटे की नींद जरूर लेना है, क्योंकि पर्याप्त मात्रा में नींद लेने से आपका दिमाग तरोताजा रहता है, साथ ही फ्रेश भी। और देर रात न सोए और न ही देर से उठे। तो गाइस यदि आप मेरे दिए हुए इन दस टिप्स को फॉलो करते हैं तो आपका दिमाग, आपका याददाश्त जरूर बढ़ेगा। तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब।